आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन है, मैचिंग का क्वेश्चन है। तो पहले बोला गया लैटेंट हीट क्या होती है। सो, जो लैटेंट हीट होती है, तो पहले हम लोग उसकी डेफिनेशन लिखते हैं। सो, देखिए लैटेंट हीट क्या होती है, the amount of heat required to change a unit mass of a substance completely from state one to another at constant temperature is called latent heat of the substance. It means हमने क्या लिखा हुआ है, the amount of heat required required to change a unit mass of substance completely from state one to another at constant temperature is called latent heat of the substance. तो एग्जाम्पल में मान लीजिए कि हमारे पास जैसे आइस दी हुई है, ये हमारे पास आइस दी हुई है, ये इसका फेस कैसा होता है, सॉलिड फॉर्म में होता है। इसको हम लोग जब हीट देंगे एट कांस्टेंट टेम्परेचर तो ये किसमें कन्वर्ट होना चाहिए, वाटर में कन्वर्ट होना चाहिए। और इसका फेस कैसा हो जाएगा, लिक्विड फेस हो जाएगा। और टेम्परेचर क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो वाटर लिक्विड में कन्वर्ट हो गया आइस से, सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट हो गया। तो इस इस हीट को हम लोग क्या बोल देंगे, तो ये हीट कैसी हो जाएगी, ये लैटेंट हीट हो जाएगी। लैटेंट हीट हो जाएगी इस सब्सटेंस आइस की हो जाएगी। और उसके बाद सिमिलरली हम लोग ऐसा कर सकते हैं, यहाँ पर जो टेम्परेचर है ये कैसा होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। और ये टेम्परेचर जो होता है ये जीरो डिग्री सेल्सियस पर सॉलिड से गैस में, मतलब सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होता है। सिमिलरली अगर हम लोग टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस अगर कंसिडर करें तो आपने देखा होगा कि जो हमारा वाटर है, जो वाटर है वो किस किस फॉर्म में रहता है, लिक्विड फॉर्म में होता है। और वो क्या करता है, बॉईल करना शुरू कर देता है, यानी कि गैस गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट होना शुरू कर देता है। तो जब गैस में कन्वर्ट होगा तो जिस समय कन्वर्ट होगा उस समय इसका टेम्परेचर क्या होगा, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होगा। तो इधर भी हंड्रेड होगा, इधर भी हंड्रेड। तो कांस्टेंट टेम्परेचर यहाँ पर इंपॉर्टेंट होता है, तो कांस्टेंट टेम्परेचर होना चाहिए। तो इस समय जो इसको हीट हम लोग देंगे उसको latent heat of this substance बोलेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगी लैटेंट हीट। तो इसका फॉर्मूला क्या हम लोग लिखते हैं, हम लोग इसका फॉर्मूला लिखते हैं Q बराबर M into L. So Q क्या है, हीट है, M क्या है, मास ऑफ द सब्सटेंस है, L क्या है, लैटेंट हीट है। तो यहाँ पर जैसे सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होगा तो लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन इसको बोलेंगे, एल एफ से डिनोट करेंगे। और यहाँ पर क्या बोलेंगे, यहाँ पर वेपराइजेशन हो रहा तो इसको लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन बोल देंगे। तो हमारा फर्स्ट का मैच किससे हो जाएगा, Q बराबर एम एल से।
फिर सेकंड में बोला गया स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो यहाँ पर हम लोग स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी लिखेंगे। तो स्पेसिफिक हीट को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं? The amount of heat required to raise the temperature of 1 kg of solid और लिक्विड थ्रू 1 डिग्री सेल्सियस। तो ये हमारी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की डेफिनेशन हो जाती है। ये बोलता है कि जितना अमाउंट हम लोग हीट का सप्लाई करेंगे एक के जी सॉलिड को, ठीक है, या फिर लिक्विड को, उसका टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए जितना हम लोग हीट इसको सप्लाई करेंगे वो क्या हो जाएगी, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हो जाएगी। तो हीट हम लोग लिखते हैं, हीट बराबर एम सी डेल्टा टी। क्यू क्या हो जाएगी, हमारी हीट हो जाएगी, एम क्या हो जाएगा, सब्सटेंस का मास हो जाएगा, सी हो जाएगी हीट कैपेसिटी, और डेल्टा टी क्या है, टेम्परेचर में डिफरेंस है। तो यहाँ से अगर हम सी बराबर लिखेंगे तो Q divided by M into delta T हो जाएगा। इट मीन्स जितना हम लोग हीट सप्लाई कर रहे हैं डिवाइडेड बाय यूनिट मास ले रहे हैं, इसीलिए हमने यहाँ पर वन के जी लिखा हुआ है, और यहाँ पर टेम्परेचर में डिफरेंस ये कितना होना चाहिए, ये एक डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। तब हम इस सी को बोलेंगे, स्पेस मतलब इस हीट कैपेसिटी को बोलेंगे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो इसमें स्पेसिफिक तब लगाएंगे जब लोग यूनिट मास को कंसिडर करेंगे। तो इसकी यूनिट अगर हम लोग लिखें तो क्योंकि यहाँ पर फॉर्मूला तो दिया नहीं गया है तो यूनिट में दिया हुआ है, तो यहाँ पर हीट की यूनिट क्या होती है, कैलोरी पर, इसको मास को हम लोग ग्राम लिख दिया मैंने, और यहाँ पर जो टेम्परेचर में डिफरेंस है इसको डिग्री सेल्सियस में लिख सकते हैं। तो कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस ये हमारी यूनिट हो जाएगी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की। तो unit of specific heat capacity. So यहाँ पे हमने ग्राम इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि हम लोग सी जी एस सिस्टम को कंसिडर कर रहे हैं। सी जी एस मतलब सेंटीमीटर, ग्राम और सेकेंड। और अगर हम लोग एस आई यूनिट कंसिडर करते तो हीट की जो यूनिट है वो जूल में हम लोग लिखते हैं और मास की यूनिट लिखते हैं हम लोग किलोग्राम में। तो इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ये जो हीट है इसका यूनिट जूल होना चाहिए, बट जो हमारा गिवन ऑप्शन है उसमें कैलोरी और ग्राम में दिया हुआ है, सी जी एस यूनिट में दिया हुआ है, तो हम लोग सी जी एस यूनिट ले रहे हैं, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड वाला जो मैच कर जाएगा ऑप्शन नंबर डी से मैच कर जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।